Hello Teachers, ये छोटा सा डैमो वीडियो है आपको ये सिखाने के लिए कि अगर आपकी WhatsApp पे Google Meet का लिंक आता है तो आप उसे किस तरीके से जोइन करेंगे So छोटे से step है बिल्कुल छोटी सी वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखना आप लोग बिल्कुल समझ जाएंगे तो मैं इसे आपके लिए शुरू करता हूँ तो जैसे WhatsApp पे आपके पास लिंक आया, किसी ने लिंक भेजा कि मीटिंग को जोइन करना है तो आप आप लिंक पे क्लिक कीजिए Google Meet ओपन हो जाएगी ओपन मीट होने के बाद आप से पूछेगा कि आपको प्रेजेंट होना है तो आप प्रेजेंट पे क्लिक कीजिए Continue कीजिए और सामने वाला बंदा इसे आपकी रिक्वेस्ट को क्या करेगा Accept करेगा उसके बद स्टार्ट नाओ पे क्लिक करना है आपने और यहाँ पे Stop Presenting पे आप एक बार क्लिक कर दीजिए अब यहाँ पे जो बटन से मैं आपको समझा देता हूँ कि सबसे पहले जैसे उपर आपका जो बटन आएगा देखिएगा बिल्कुल यह है आपका speaker का कि speaker on करना है ओफ करना है यहाँ से आप ध्यान रखे सामने वाले की अबास तभी सुनाई देगी यह आपके तीन जो आइकन से हैं वो दिख रहें आपको microphone का है call disconnect का यह आपका camera on करना है यह आपने अगर आपको ने बीच में से किसी को भी देखना है तो उस पर click किजिए और सामने वाले आपको दिखना क्या हो जाएगा शुरू हो जाएगा और जब भी आपको बोलना हो तो आप microphone क्या कर सकते हैं तो दिखा सकते हैं तो बड़े simple simple step है इस Google Speech को गया करने के लिए यूजज करने के लिए तो आप असानी से क्या कर सकते हैं मैंने सारे button आप tą अच्छी से बता दीए बसास बाओ द्यान रखना है कि सामने वाले की ऑवाज सुननी है आपको अपनी आवाज उने क्या करनी है, सुनानी है, so that's it, I hope next time prepare हो जाएंगे आप,